सरिता अपने बेटे दीपक और प्राची के साथ रहती थी। सरिता शुरू से ही चाहती थी कि उसकी बहू गांव से ही आए, क्योंकि उसने शहर की लड़कियों को देखा हुआ था और वो बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि उसकी बहू शहर की हो। ऐसे ही एक दिन सरिता अपने बेटे दीपक से बोलती है, बेटा अपने ऑफिस में बोल देना छुट्टी के लिए, जितनी जल्दी तू छुट्टी के लिए बोलेगा उतनी ही जल्दी तुझे छुट्टियां मिलेंगी और फिर हम लोग गांव जाएंगे ताकि मैं तेरे लिए कोई सुंदर सी लड़की देखूं। अब तेरी उम्र हो गई है शादी की, अब जल्दी से तेरी शादी हो जाएगी, तेरा घर बस जाएगा तो मेरी भी सारी चिंता दूर हो जाएगी ना।
माँ मुझे इतनी जल्दी शादी नहीं करनी। अरे अब क्यों शादी के पीछे पड़ी हो? गांव की लड़की क्यों चाहिए आपको घर में? शहर में इतनी सारी लड़कियां पढ़ी लिखी हैं, उन सब में क्या खराबी है? घूम फिरकर आपकी सुई गांव की लड़कियों पर पहुंच जाती है।
अरे मुझे यही लगता है कि लड़कियां तो गांव की ही अच्छी होती हैं और अगर तूने कोई पसंद कर ली है तो वो अलग बात है, तब मैं उसके लिए सोचूंगी, लेकिन तूने पसंद भी नहीं की है और तुझे मेरी बात भी नहीं माननी है, ऐसा तो नहीं होगा ना। देख मैं तुझे आखिरी बार समझा रही हूँ, अगर तू मेरी बात नहीं मान रहा है तो मैं कल ही चार धाम की यात्रा के लिए चली जाऊंगी, फिर मैं वापस आऊंगी नहीं।
अच्छा अच्छा ठीक है मेरी प्यारी माँ, मैं आपकी बात मान लेता हूँ। मैं आज ही ऑफिस जाकर छुट्टी के लिए बोल आता हूँ। जैसे ही मुझे छुट्टी मिलेगी हम गांव के लिए चले जाएंगे। अब तो खुश हो ना? बात बात पर आप धमकी देती रहती हो कि मैं यहाँ चली जाऊंगी, मैं वहाँ चली जाऊंगी। अरे आप ही से तो ये हमारा प्यारा सा घर है और आप ही चली जाओगी तो कैसे चलेगा?
दीपक शादी के लिए हाँ कर देता है, जिसके बाद सरिता दीपक के साथ गांव चली जाती है और गांव की एक रज्जो नाम की लड़की से दीपक की शादी करवा देती है। शादी के बाद तीनों घर आ जाते हैं। रज्जो बिल्कुल ही भोजपुरी बोलती थी, उसे हिंदी बोलना नहीं आता था और वो गांव से थी, इसीलिए उसे ज्यादा शहर के बारे में पता भी नहीं था। ऐसे ही एक दिन रज्जो की ननद शॉर्ट ड्रेस पहनकर जा रही होती है, जिसे देखकर रज्जो बोलती है, आई हो मैया, अरे ननद जी ई का पहन ली हो तुम? अरे बाहर जा रही हो तो तनिक सलवार कमीज पहिर लो, ये भी कोई पहनने का कपड़ा है? या फिर अपने दर्जी का नंबर दे दो हमको, हम उनको अपनी भाषा में जो जबर गाली देंगे अपनी आखिरी सांस तक याद करेगा। लाओ तनिक नंबर दो। भाभी ये कोई कम कपड़े वाली ड्रेस नहीं है, बल्कि ये मेरी शॉर्ट ड्रेस है और यहाँ शहर में सब लोग ऐसे ही कपड़े पहनते हैं। आप गांव से आई हो, आप भोजपुरी बोलती हो, तो इसीलिए आप ये सब मत सोचो कि आपकी तरह ही सब होंगे। और अब आप शहर में आ चुकी हो तो अपने आप को थोड़ा बदलो। ये क्या लगा रखा है, गाली देंगे दर्जी, थोड़ा सा तो सेंस लाओ अपनी बातों में। प्राची अपनी भाभी को सुनाकर वहाँ से चली जाती है। धीरे धीरे दिन निकल रहे थे और भोजपुरी बहू का अंदाज भी अनोखा ही सबको दिखता जा रहा था। कुछ दिनों बाद रज्जो अपने सर पर लंबा सा घूंघट करके जा रही होती है कि तभी गिर जाती है और सरिता उसे संभालती है और बोलती है, अरे बहू, मैंने तुझे कितनी बार समझाया कि अब तू गांव में नहीं शहर में है, तुझे इतना लंबा घूंघट करने की कोई जरूरत नहीं। हमारे घर में कोई रोक टोक नहीं है, तू सलवार सूट भी पहन सकती है। ये साड़ी ऊपर से इतना लंबा घूंघट, तुझे ही इसमें दिक्कत होगी, इसीलिए ये सब मत किया कर। अम्मा जी, ये आप कैसी बात कर रही हैं? हम अपने ससुराल में साड़ी नहीं सूट पहने और ऊपर से घूंघट भी ना करें, इनमें अच्छा थोड़ी लगता है। हम ही घर की बहू हैं, हमारी इज्जत से ही हमारे ससुराल की इज्जत है और हमको ऐसा अच्छा नहीं लगता, हम तो इसमें ही खुश हैं। रज्जो की कई हरकतों से सरिता को बहुत गुस्सा भी आता है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती। कुछ दिनों बाद रज्जो गोबर लेकर आती है और घर में ही लीपने लग जाती है। ये देखकर तुरंत सरिता की पड़ोसन कांता आती है और बोलती है,
अरे ये क्या कर रही है? गोबर कौन लीपता है घर में? सरिता, ओ सरिता, देख तो तेरी बहू क्या कर रही है।
कांता की आवाज सुनकर वहाँ सरिता और प्राची दोनों आ जाते हैं। प्राची के पैरों में गोबर लग जाता है और वो फिसलकर गिर जाती है। प्राची को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। ये क्या भाभी, हमारे घर में इतने महंगे मार्बल लगे हैं और आपने उस पर गोबर फेंक दिया। आपकी वजह से मैं गोबर के ऊपर गिर गई। छी भाभी, इसमें से कितनी स्मेल आ रही है, आप इसे घर में क्यों लेकर आई हो? माँ, देख रही है ना आप अपनी भोजपुरी बहू को, इसकी वजह से हमारे घर का पूरा नक्शा ही बदल गया। ये सब तो क्या कर रही है बहू? अरे कुछ भी करने से पहले एक बार पूछ तो लेती। हमारे घर में आज तक कभी गोबर नहीं आया और तू हमारे घर को ही गोबर से लीप रही है। देख रही है ना, बाहर के लोग भी हम पर हंस रहे हैं। इतना बड़ा घर बनवाया है और तू इसमें गोबर लगा रही है।
अम्मा जी, बाहर के देखने वाले लोग तो एकदम में बुड़बक होते हैं, वो तो बस यही करना चाहते हैं और गोबर से घर लीपते हैं तो घर में लक्ष्मी माता आती हैं।
बहू, मैं तेरे हाथ जोड़ रही हूँ, हमारा घर जैसा है वैसा ही रहने दे। हमारे घर में कुछ भी बदलाव लाने की कोशिश मत कर, हम ऐसे ही खुश हैं। पता नहीं तू भी क्या क्या करती रहती है। ऐसे भी तो ठीक ही लग रहा है ना, घर में लक्ष्मी अब भी आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। और अभी के अभी ये सारा गोबर साफ कर, कितनी गंदी बदबू आ रही है, पूरे घर में बदबू बदबू फैल गई। वक्त निकलता रहता है और धीरे धीरे रज्जो सब लोगों की सुनती रहती है, क्योंकि सरिता को अब अपनी भोजपुरी बहू से शर्म आने लगी थी। ऐसे ही कुछ दिनों बाद रज्जो और सरिता दोनों बाजार जा रहे होते हैं कि तभी सरिता को उसकी सहेली भारती मिलती है। अरे क्या बात है सरिता, तू तो जैसे गायब ही हो गई थी, वैसे काफी फिट लग रही है, कुछ डाइट कर रही है क्या? मैंने सुना है तेरे बेटे की शादी भी हो गई, तूने बताया भी नहीं, चोरी चुपके अपने बेटे की शादी कर दी। अब क्या तू मुझे इतना गैर मानती है कि अपने बेटे की शादी के बारे में कुछ बताया ही नहीं?
अरे ई का कह रही हो, हमारी अम्मा तो पहले से और पतली हो गई है, और कहाँ चोरी चुपके शादी की, हमारी शादी तो बहुत ही धूम धड़ाके से हुई थी।
<laughs> अच्छा अच्छा, अब समझ आया कि तूने मुझे क्यों नहीं बताया था। ये भोजपुरी बहू आई है इसलिए ना। अरे शहर की लड़कियों का क्या अकाल पड़ गया था जो ये गांव की भोजपुरी बहू उठा लाई। खैर अब मैं क्या ही बोलूं, बहू तेरी और मर्जी तेरी, तुझे जैसे ठीक लगे।
बहू, तू अपना मुँह बंद नहीं रख सकती क्या? तेरी वजह से हर जगह मेरे ऊपर लोग हंस रहे हैं। मैं ही पागल थी जो गाँव की बहू को लाने की सोच कर बैठी थी। सरिता अपनी बहू से सीधे मुँह बात तक नहीं करती थी। अब हमेशा उसे सुनाती रहती है, ताने देती रहती है, उसके काम में कमी निकालती रहती है। यहाँ तक कि अब अपने दोस्तों के आगे भी उसे नीचा दिखाती रहती है। ऐसे ही कई दिन निकल जाते हैं। कुछ दिनों बाद सरिता सीढ़ियों से उतर रही होती है कि तभी उसका पैर फिसल जाता है।
अरे ननद जी, अम्मा जी के सर से खून आ रहा है।
हमें जल्दी से इन्हें अस्पताल लेकर जाना होगा।
नहीं नहीं, मैं नहीं लेकर जाऊँगी। वो लोग तो पुलिस केस कर देंगे कि हमने जानबूझकर ही धक्का दिया है।
प्राची अपनी माँ को देखते ही मना कर देती है और रज्जो की मदद के लिए कोई नहीं आता। तब रज्जो खुद ही चोट पर हल्दी लगाती है और गाँव के तरीके से इलाज करती है। कुछ देर बाद जब सरिता को होश आता है तो वो कहती है, बहू, मुझे माफ़ कर दे। जब मुझे चोट लगी तो मैंने देखा था कि तूने कैसे सबसे मदद मांगी और किसी ने भी तेरी मदद के लिए कदम नहीं बढ़ाया और फिर भी तू अकेले ही सब कर रही थी। मैंने हमेशा तुझे नीचा दिखाया, जबकि तुझे मैं खुद ही घर बहू बनाकर लाई थी। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दे बहू।
कोनो बात नहीं अम्मा जी।
इसी के साथ भोजपुरी बहू ने सबका दिल जीत लिया था। सब उससे काफ़ी खुश हो गए थे। सुरभि की एक बहुत ही बुरी आदत थी। वो हमेशा ही चुटकी खाती रहती थी और वो इस मामले में कभी किसी की सुनती नहीं थी। सुरभि अपनी माँ अनीता के साथ रहती है। ऐसे ही एक दिन सुरभि कॉलेज से घर आती है और चुटकी खा रही थी कि तभी उसकी माँ अनीता ने उसे देख लिया और वो सुरभि को ज़ोर से थप्पड़ मारती है और बोलती है, तुझे मैंने कितनी बार समझाया है कि ये सब मत खाया कर, ये सब खाने से तेरे ही शरीर पर नुकसान होगा। तू मेरी बात कभी सुनती क्यों नहीं है? मैं जो चीज़ तुझे मना करती हूँ, तुझे वही करनी है। अरे मैं तेरी कोई दुश्मन हूँ जो तेरे लिए बुरा चाहूँगी? तू मेरी बात नहीं सुनती है। क्यों तू अपनी माँ तक का खून जलाती है? ये खाने से क्या मिल जाता है तुझे?
माँ, आपको क्या दिक्कत है? अरे मैं कुछ भी खाऊं, उसमें क्या हो जाएगा? आप भी ना हर छोटी छोटी बातों को लेकर बहुत गुस्सा करने लग गई हो। मैं कुछ बोलती नहीं हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी बोलती रहो। चुटकी इतनी बढ़िया चीज़ होती है, मुझे खाना अच्छा लगता है, मुँह फ्रेश फ्रेश लगता है, तो क्या दिक्कत है इसमें? मैं तो कहती हूँ आप भी खाओ, आपको भी खानी चाहिए, इसमें कोई बुराई नहीं है।
हे भगवान, इस लड़की का क्या होगा? मैं इसे कितना भी समझा लूँ, कुछ भी समझा लूँ, कभी इसके दिमाग में मेरी बात जाती क्यों नहीं है? अरे मैं तुझे बोल भी क्यों रही हूँ? तुझे करनी तो अपने मन की ही है। मैं तुझे कुछ बोलूँगी ही नहीं। जो करना है कर, जो खाना है खा, तेरी मर्ज़ी। तेरी सास आएगी आज। उन्होंने कहा है कि शादी का लहंगा देखने के लिए तुझे जाना है वहाँ।
आपने ये गलत मुसीबत मेरे सर पर डाल दी और मुझे इतनी जल्दी शादी नहीं करनी थी। आपने मेरी शादी तय कर दी कि मैं आपकी सुनती नहीं, बस इसीलिए मैं शादी के लिए मान गई। लेकिन अभी बोल रही हूँ कि मुझे शादी में जरा भी दिलचस्पी नहीं है। शादी करके ज़िंदगी तो बर्बाद होती ही है, पर वो ज़िंदगी तो अभी भी बर्बाद है। थोड़ा तमीज से बात कर, मैं कोई तेरी सहेली नहीं हूँ जो कुछ भी बोले जा रही है। मैं तेरी माँ हूँ, मैं कुछ भी नहीं सुनने वाली हूँ। और हाँ, बोल दिया कि तू उनके साथ जाएगी अपनी शादी की शॉपिंग के लिए, मतलब जाएगी। मुझे इसके आगे कुछ भी नहीं सुनना है, ठीक है? अब जा जल्दी से जाकर तैयार हो जा। बकवास करने के लिए कह दो, वो बड़े मज़े से करेगी, काम करना एक भी नहीं जानती। सुरभि की शादी भी तय हो गई थी, इसीलिए वो अब अपनी शादी की तैयारियों में लगी रहती है। ऐसे ही कई दिन निकल जाते हैं और कुछ दिनों बाद सुरभि की शादी मयंक नाम के लड़के से हो जाती है और शादी के बाद वो अपने ससुराल आ जाती है। ससुराल आने के बाद वो घर को अच्छे से संभाल लेती है, लेकिन वो जब देखो चुटकी ही खा रही थी। ये बात उसकी सास को नहीं पता होती। एक दिन सुरभि की सास माला उससे कहती है, अरे बहू, मैं काफ़ी दिनों से देख रही हूँ, तू जब देखो कुछ न कुछ चबाती रहती है। अरे कुछ अलग सा खाती है क्या तू? हमेशा ही तेरा मुँह चलता रहता है। मुझे भी बता दे, मैं भी कुछ खा लिया करूँगी। वैसे भी मैं बूढ़ी हो गई हूँ, ज़्यादा समय तक मेरे दांत चलने वाले नहीं हैं। बता क्या खाती रहती है? अरे नहीं माँ जी, आपके काम की चीज़ नहीं है। आपके काम की चीज़ होती तो मैं खुद ही बता देती। और मैं काम कर रही हूँ, काम के समय मुझे कोई डिस्टर्ब करता है ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। इसलिए पहले मैं काम करूँगी और फिर बाद में आपसे आराम से बात करूँगी, ठीक है ना? चल ठीक है बहू, तू काम कर ले। मगर अक्सर माला अपनी बहू से पूछती रहती है, लेकिन सुरभि कभी भी अपनी सास को कुछ नहीं बताती है कि वो खाती क्या है। ऐसे एक दिन सुरभि चुटकी खाने के बाद थूकने जाती है कि तभी वो थूक उसकी पड़ोसन बिमला पर जा पहुँचता है। बिमला को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो तमतमाते हुए सीधा माला के घर में आ जाती है और माला पर चिल्लाते हुए बोलती है,
अरे माला, अपनी बहू का कुछ समझाती क्यों नहीं है? फालतू की चीज़ खाती रहती है, ऊपर से लोगों पर थूकती रहती है। अभी मैं जा रही थी गली से कि तेरी बहू ने मेरे ऊपर पता नहीं क्या पान वान खाकर थूक दिया। मेरे मुँह पर लाल लाल देखिए क्या गिरा है। अपनी बहू का समझा ले, मैं तुझे कब से जानती हूँ इसलिए प्यार से बोल रही हूँ। यही कोई और होता तो मुझे उसे सीधा करना अच्छे से आता है, ये बात तू भी जानती है।
अरे मेरी बहू पान वान कुछ नहीं खाती, ऐसी आदतें नहीं है मेरी बहू की। तुझे कोई गलत फहमी हुई होगी, किसी और ने कुछ और खाकर तेरे मुँह पर थूक दिया होगा और तू यहाँ लड़ने आ गई। वैसे भी तुझे लड़ने का बहाना ही चाहिए होता है।
मुझे लड़ने का बहाना नहीं चाहिए होता, बल्कि तेरी बहू पान खाने वाली है। बुला अपनी बहू को और पूछ ले कि मैं सच बोल रही हूँ या झूठ।
तभी सुरभि नीचे उतरती है और माला उससे कहती है, अरे बहू, ये बिमला क्या कह रही है? तू पान खा रही थी, ये सच है क्या?
माँ जी, आप भी ना किसकी बातें सुन रही हो? अरे खुद खाती होंगी और आपके आगे मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगा रही हैं। मैं तो बस ऊपर से कपड़े लेने गई थी सूखे हुए, वही लेकर आई हूँ। इनका जो मन करता है वही बोलती रहती हैं। आप इनकी बातों पर ध्यान न दो, वरना आप उनकी ही सुनती रहोगी और मुझे कोसती रहोगी।
मेरी बहू बिल्कुल सही कह रही है, उसकी ऐसी फालतू की आदतें नहीं है। तू ही बढ़ा चढ़ा के यहाँ पर बोलने आ गई। चल जा यहाँ से, काम करने दे। तेरे जैसे हम लोग नहीं हैं कि फालतू की बहस करते रहें। हमें बहुत काम है। आई बात समझ में? चल जा। सुरभि अपनी पड़ोसन विमला को गलत साबित करके वहाँ से रवाना कर देती है। दिन निकल रहे थे और सुरभि की चुटकी खाने की आदत बढ़ती जा रही थी। चुटकी खाते हुए सुरभि की ननद महक देख लेती है।
भाभी, आप चुटकी खा रही हो और जब माँ पूछती है तब आप झूठ बोल देती हो। मुझे यकीन नहीं हो रहा कि सच में मेरी भाभी चुटकी खाने वाली है। भाभी, आपको तो पता है ना कि ये ठीक नहीं होता, फिर आप क्यों खा रही हो? मैं अभी माँ को बताती हूँ कि उनकी बहू चुटकी खाने वाली निकली। अरे नहीं ननद जी, माँ जी को कुछ मत बताओ, बिना बात के गुस्सा करने लग जाएँगी। वैसे भी वो बहुत गुस्सा करती हैं, तुम्हें तो पता है ना। अगर तुम माँ जी को नहीं बताओगी मेरी चुटकी खाने वाली बात तो मैं तुम्हें अपनी नई वाली ड्रेस दूँगी। मुझे पता है तुम्हें अपने कॉलेज में पहन के जानी है, तुम उस दिन मुझसे मांग रही थी ना।
भाभी, जब आपने इतना अच्छा ऑफ़र दिया है तो मैं कैसे आपकी बात को टाल सकती हूँ? मैं माँ को कुछ नहीं बताऊँगी, आप आराम से चुटकी खाओ और मुझे अपनी वो वाली ड्रेस दे दो। वैसे भाभी, इसमें है क्या जो आपको इतना पसंद है?
मैं तो चुटकी कई सालों से खाती आ रही हूँ, मुझे तो बहुत सही लगता है। पता नहीं क्यों लोग बोलते रहते हैं कि इससे नुकसान होता है हमारे शरीर को। आज तक मुझे तो कोई नुकसान नहीं किया। ऊपर से जब मैं ये खाती हूँ तो मुंह में फ्रेश फ्रेश फील होता है, इसलिए मैं तो खाती हूँ, मुझे अच्छी लगती है। लोग जज करते हैं, इसलिए कई बार मैं लोगों से झूठ बोल देती हूँ बस।
सुरभि के साथ साथ जब महक भी चुटकी खाने लग गई तो दोनों ननद भाभी चुटकी खाते रहते थे, लेकिन उसमें भी सुरभि काफी ज्यादा चुटकी खा रही होती है। कुछ दिनों बाद सुरभि के दांत सड़ने लग जाते हैं और जब काफी ज्यादा खराब हो जाते हैं तो फिर वो अपनी सास के साथ डॉक्टर के पास जाती है। डॉक्टर उसके दांतों का चेकअप करने के बाद बोलते हैं,
तुम्हारे दांतों में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो गई है और कीड़े भी लग गए हैं। तुम कुछ पान मसाला खाती हो ना, उसी की वजह से ये हुआ है ना?
हाँ, वो मैं चुटकी खाती हूँ।
बहू तो चुटकी खाती है?
जी हाँ, आपकी बहू चुटकी खाती है और वो भी बहुत ज़्यादा मात्रा में, इसलिए उनके दांत सड़ने लगे हैं। अगर अभी भी इन्होंने अपने चुटकी खाने वाली आदत को रोका नहीं तो इनके दांत झड़ जाएँगे, क्योंकि कोई भी चीज़ एक लिमिट तक ही अच्छी होती है।
डॉक्टर की बातें सुनकर सुरभि को अपनी गलती का एहसास होता है, जिसके बाद वो कभी भी चुटकी नहीं खाती है, हमेशा के लिए छोड़ देती है और अंत में चुटकी खाने वाली बहू से साधारण बहू बन जाती है।